Hello friends, welcome to my youtube channel. Friends, ant sport का गेमिंग पावर सप्लाई है जो गेमिंग में यूज होता है। 1850 वाट का है, देखिए यहाँ मेंशन है, और जिसका मॉडल नंबर है B T eight one five zero G. तो ये साढ़े अठारह सौ वाट की पावर सप्लाई काफ़ी हैवी है और जो गेमिंग पीसी में यूज़ होती है नॉर्मली, और ये नॉर्मल पीसी में नहीं यूज़ करते हैं क्योंकि काफ़ी कॉस्टली भी आती है। तो ये देखिए इसमें बहुत सारे कनेक्टर भी मिलते हैं, जिससे कई सारे जिसमें जी जी पी यू और कई आर जी बी बहुत सारे कनेक्ट होते हैं गेमिंग पीसी के अंदर डिवाइसेस, तो उनके लिए है। तो इसको हम रिपेयर करेंगे, तो पूरा वीडियो देखिए मेरे साथ, आप इसको ज़रूर रिपेयर कर पाएंगे अगर आपके पास गेमिंग पीसी की पावर सप्लाई आती है रिपेयर होने। अगर और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये देखिए पावर सप्लाई, पावर इनपुट देकर एक बार चेक करेंगे कि ये ऑन हो रहा है कि नहीं। नॉर्मली अगर आ, सप्लाई सही है तो ये आउटपुट का जो फैन फैन लगा हुआ है इधर, वो फैन चल जाना चाहिए। और आगे अगर दिक्कत होगी तो लोड वगैरह की होगी। देखिए इसमें आपको जैसा पता हो एक ग्रीन वायर है, एक ब्लैक वायर, जो पी एस ऑन की है ग्रीन वायर, इसको अगर हम ब्लैक से शॉर्ट करते हैं तो हमारा रिलीज हो जाता है स्टैंड बाय से और ये चल जाता है, SMPS फैन चलने लगता है। तो अभी देखिए मैंने कनेक्ट कर दिया है, यहाँ से शॉर्ट कर दिया है ग्रीन और ब्लैक, लेकिन हमारा फ़ैन देखिए नहीं मूव हो रहा है। तो इसका मतलब ये प्रॉब्लम है इसमें। और बट जब ये, आ, ये लगाते हैं तो रिले की आवाज़ आ रही है एक बार, तो इनपुट इसका मतलब सही है, शॉर्टिंग नहीं है इसमें, क्योंकि इनपुट में वोल्टेज आ रही है, नहीं तो रिले की आवाज़ नहीं आती। तो ये देखिए इनपुट साइड है, इधर मॉसफेट लगे हुए हैं, मेन फिल्टर कैपेसिटर ट्रांसफार्मर है, और इधर पूरा आउटपुट है, जो जिधर केबल वगैरह आपको मिलेगी तो आउटपुट सेक्शन होता है, जैसा आपको पता होगा। और इसमें दो फैन दिया हुआ है कूलिंग के लिए, जो कि हैवी SMPS में लगता ही है, क्योंकि कूलिंग भी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ओवर हीट हो जाएंगे। एक आउटपुट की साइड में है, एक इनपुट की साइड में, जिधर से पावर इन करते हैं। तो इसको हम खोल लेंगे, खोल के फिर चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। और फ्रेंड्स वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, और कुछ क्वेरी है तो कमेंट भी कर सकते हैं। और अगर आपको किसी पावर सप्लाई की ज़रूरत है, पावर सप्लाई की ब्रांडेड एच पी, डेल और आई बी एम वगैरह की, तो हमारे पास अवेलेबल होती है। आप, मैंने नंबर दिया हुआ है, आप उस पर WhatsApp कर सकते हैं, मॉडल नंबर उसका, इमेज कनेक्टर की, तो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो ये देखिए SMPS पूरी ओपन कर ली है मैंने। तो अब इसमें देखिए इसका फ़िल्टर कैपेसिटर चार्ज रहता है काफ़ी, तो एक बल्ब ले लें तो उससे ईजिली ये डिस्चार्ज कर सकते हैं। तो मैंने एक सौ हंड्रेड वाट का बल्ब रखा हुआ है Power Supply Repair करने के लिए। कई बार अगर आप इसको नहीं करें तो आपको तगड़ा यहाँ पे करंट लग सकता है, डीसी करंट होता है लेकिन काफ़ी ज़्यादा होता है। तो एक केयरफुली इसको करें क्योंकि इसमें हाई Power Supply है तो वोल्टेज भी बहुत देर तक इसमें रहती है। तो ये देखिए इनपुट है, इधर का ये पूरा आउटपुट है, इनपुट सेक्शन है, इधर फिल्टर कैपेसिटर लगा है और ये पूरा आउटपुट है। तो ये देखिए आपको ये चमक भी रहा होगा, तो इसमें मेटल लगा हुआ है जिससे कि हीट हीट ऑब्जर्व कर ले थोड़ा बहुत और प्रोटेक्शन रहे कंपोनेंट्स की। तो हम सबसे पहले अब इसमें देखिए इनपुट हमारा सही था तो हम आउटपुट में चेक कर लेंगे। मॉसफेट लगे हुए हैं, और मॉस सॉरी यहाँ पर हमें डायोड लगे हैं, पैक डायोड शॉर्ट की डायोड लगे हैं यहाँ पर, तो उनको हम सारा चेक कर लेंगे वन बाय वन करके कि शॉर्टिंग आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि इस टाइप की प्रॉब्लम में ज़्यादातर शॉर्ट शॉर्टिंग ही होता है। ये देखिए यहाँ देखिए यहाँ पर ये शॉर्ट दिखा रहा है और यहाँ पर भी ये शॉर्ट दिखा रहा है देखिए, और यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पर एक जो डायोड है वो शॉर्ट दिखा रहा था और ये हमारा इधर का ये शॉर्ट दिखा रहा है जो एक कार्ड लगा हुआ है वहाँ पे। ये देखिए एक कार्ड है, तो इसको हम निकाल के फिर बाहर चेक करेंगे तो अंदर से भी एक बार चेक कर सकते हैं, उस पर दो मॉसफेट लगे हैं। तो ये देखिए ये शॉर्टिंग दिखा रहा है, जीरो जीरो वैल्यू आ रही है, ये देखिए। तो यहाँ पर दोनों मॉसफेट शॉर्ट दिखा रहे हैं हमें, तो इनको निकाल कर हम फिर चेक करेंगे प्रॉपर कि सर्किट में भी नहीं प्रॉब्लम है या बाहर भी ये शॉर्टिंग दिखा रहे हैं, क्योंकि जब तक निकालेंगे नहीं तो पता नहीं चल पाएगा कि वो वाले मॉसफेट शॉर्ट हैं कि या ये दोनों शॉर्ट हैं। तो यहाँ देखिए ये शॉर्टिंग दिखा रहा दिखा रहा है, शॉर्ट है ये मॉसफेट, और ये देखिए कुछ भी नहीं दिखा रहा है, तो ये पूरा ओपन हो चुका है। ख़राब ये भी है, नहीं तो वैल्यू दिखानी चाहिए, थ्री हंड्रेड के आसपास आता है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं आ रहा है। तो यहाँ दोनों मॉसफेट ख़राब हो गए हैं, तो इनको हम चेंज करेंगे। सेम ये thirty volt fifty two ampere के आसपास के मॉसफेट हैं। अगर ये नहीं है तो आपके मदरबोर्ड में मिल जाएंगे बारह वोल्ट के ट्रैक पर, वहाँ से आप निकाल सकते हैं जो मदरबोर्ड होता है। तो अब देखिए इसका मैंने निकाला हुआ है, ये दूसरी, दूसरा बोर्ड है जिसका ट्रांसफार्मर बर्न है, देखिए।
ये ट्रांसफार्मर बाहर हो चुका, उसका कार्ड सही था तो कार्ड मैंने निकाल लिया है। अभी आपको चेक कराऊंगा इसकी वैल्यू, तो देखेंगे आप तो आपको ज़्यादा पता चल जाएगा कि ये देखिए वर्किंग में फोर हंड्रेड थर्टी पाइप के आसपास दिखा रहा है और एक सोर्स है, ग्राउंड है, जिससे कोई वैल्यू नहीं आनी चाहिए, तो ये सही है। तो ये कार्ड हम चेंज करेंगे और फॉल्टी कार्ड को हम अलग हटा दे रहे हैं। तो अब इसको चेंज करके फिर उसके बाद प्रॉपर हम चेक करेंगे हमारा ऑन होता है कि नहीं ऑन होता है। अगर ऑन हो जाएगा तो ठीक है, नहीं तो और फिर देखेंगे कि कोई और कंपोनेंट इसके साथ भी ख़राब हो सकता है Power Supply में, आउटपुट सेक्शन में। तो इसको हम लगा लगा देंगे, प्रॉपर सोल्डिंग कर देंगे और उसके बाद फिर हम चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये गेमिंग Power Supply अगर आपके पास आती है तो इस टाइप की हैवी Power Supply ही आपको मिलेगी और इसमें कंपोनेंट भी ईजिली नहीं निकलेंगे, तो थोड़ा केयरफुली निकालना होता है क्योंकि उन्होंने इसको पहले करा हुआ है लेकिन वो कर डायग्नोस नहीं कर पाया प्रॉपर फॉल्ट को, तो मैं हमारे पास आया हुआ है। तो ये देखिए इसमें हम इनपुट दे दिया है मैंने। अब इनपुट देने के बाद जो जैसा कि मैंने बताया था आपको, ग्रीन और ब्लैक वायर शॉर्ट करके फिर हम आउटपुट चेक करेंगे कि ऑन होता है कि नहीं हमारी Power Supply. तो ये देखिए ग्रीन वायर है और ये ब्लैक वायर है, ब्लैक ग्राउंड है, ग्रीन पीएस ऑन है। तो इनको हम शॉर्ट कर लेंगे। देखिए फ़ैन मूव होने लगा, अगर आपको दिख रहा होगा, ये देखिए ये फ़ैन मूव प्रॉपर मूव होने लगा, इसका मतलब यहीं पे शॉर्टिंग थी। ये देखिए बैक साइड का भी फ़ैन चल रहा है। तो ये सप्लाई रिपेयर हो चुकी है। अब प्रॉपर चेक करने के लिए हमें वही gaming pc ही चाहिए होगा, क्योंकि अगर नॉर्मल पीसी पे लगाएंगे ये चल तो जाती है लेकिन लोड नहीं आएगा इसके अकॉर्डिंग। तो हम इसको भेज देंगे, जिनका है वो अपने पीसी पे लगा के चेक कर लेंगे। वैसे मैंने पहले ऐसे ये फॉल्ट डायग्नोस करके और भी दिया हुआ है तो चल गई थी Power Supply, तो इसमें यही फॉल्ट था। तो और अगर आप यहाँ पे ऑन करके भी वोल्टेज चेक करेंगे तो आपको यहाँ वोल्टेज नहीं मिलेगी, क्योंकि ये Power Supply जब लोड पे चलती है पूरा सिस्टम पे, उसके बाद ही यहाँ सारी सप्लाई बारह वोल्ट और जो माइनस प्लस सारी वोल्टेज बनती हैं। तो अगर आप ये सोचें कि ये वोल्टेज नहीं आ रही है तो नहीं ठीक नहीं हुआ है, तो नहीं, ठीक हो गया है। जब ये सिस्टम से लगेगी तो सारी वोल्टेज बन जाएगी।